Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको बहुत ही सुंदर sleeves design बनाना बताऊंगी, वो भी बहुत ही आसान तरीके से, और इस स्लीव्स बनने के बाद बहुत ही सुंदर लगता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हमने प्रिंटेड फैब्रिक ली है ग्रीन कलर में, जो कि डबल फोल्ड में है। इसके लंबाई है तेरह पॉइंट फाइव इंच और इसको चौड़ाई है नौ इंच। कुछ इस तरीके से इसको खोलना है और पहले हम इसको मेजरमेंट कर लेते हैं। जो हमारा स्लीव्स है इसका लंबाई है सोलह पॉइंट फाइव इंच और इसको चौड़ाई है एट पॉइंट फाइव इंच। और यहाँ से मैं थ्री पॉइंट पे मार्क लगाते हुए इसको कटिंग कर लेंगे और यहाँ से रखना है फाइव पॉइंट फाइव और यहाँ पर छोटा सा कट लगा देंगे सेवन पॉइंट में, कुछ इस तरीके से। आप एट पॉइंट भी ले सकते हैं क्योंकि नीचे की ओर थोड़ा सा यहाँ पर फैब्रिक बढ़ जाती है, इसीलिए आप मिडिल से इसको कट कर देंगे। कट करने के बाद दो पार्ट में हमारा जो स्लीव्स है वो हो चुकी है। अब जो हमारा प्लेन फैब्रिक प्रिंटेड फैब्रिक था, कुछ इस तरीके से एक पार्ट को यहाँ पर रख देंगे। अब दूसरे पार्ट को इन साइड में लगाएंगे। कुछ इस तरीके से हाफ इंच मार्जिन छोड़ते हुए इसको सीधा सिलाई लगा लेना है। अब दूसरे साइड में भी इसको हाफ इंच मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दोनों ही पार्ट में सिलाई लग चुकी है। अब ऊपर में चाप सिलाई लगा लेते हैं। हमारा स्लीव जो मजबूती के लिए चाप सिलाई लगाना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि हमने कोई भी यहाँ पर लाइनिंग यूज़ नहीं की है। तो दोनों साइड में ही ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। अब यहाँ से देखिए इसको डबल कर देंगे। डबल फोल्ड करने के बाद इसको जो मिडिल पॉइंट है, मिडिल पॉइंट पर छोटा सा कट लगा देंगे और इस तरीके से प्रेस कर देना है। अब देखिए यहाँ पर एक निशान लगा देते हैं चौक के हेल्प से, जो कि हमारा डिज़ाइन बनाने में आसानी हो। कुछ इस तरीके से हमने प्लेटेस को लगाना स्टार्ट करेंगे दोनों हाथों के मदद से। दोनों हाथों के मदद से अगर प्लेटेस को लगाते हैं तो यहाँ पर आपको एक आइडिया मिल जाती है जो प्लेटेस कहाँ तक की फैब्रिक को चाहिए होगा। तो कुछ इस तरीके से हमारा जो प्रिंटेड वाला फैब्रिक था ग्रीन कलर में, उसमें यहाँ पर सिलाई लग चुकी है। अब हमारा जो प्लेन फैब्रिक है उसमें प्लेटेस लगाना है। कुछ इस तरीके से प्लेटेस को डालते जाएंगे।
और जहाँ पर हमने छोटा सा कट लगाई हुई थी वहाँ तक इस प्लेटेस को डाल लेंगे। तो देखिए हमने थोड़ी सी यहाँ पर कम करते हुए इसको डाल दी है और नीचे की तरफ ज़्यादा फैब्रिक रख दी है, क्योंकि अगर छोटा बड़ा हो जाए तो उसे हम कटिंग करते हुए सेट कर सकते हैं। अब सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए दूसरे साइड में भी इस पार्ट को प्लेटेस डाल दी है। अब प्लेन फैब्रिक को भी प्लेटेस को डाल लेनी है। अच्छे तरीके से प्लेटेस को सेट करते हुए यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। यहाँ से धागा को कट करेंगे। तो देख ही सकते हैं कितना खूबसूरत से हमारा नीचे के पार्ट जो है वो प्लेटेस लग चुकी है। अब कुछ इस तरीके से ऊपर वाला में भी सेट करना है। तो पहले ऊपर से जो हमारा प्रिंटेड वाला फैब्रिक है वहाँ से स्टार्ट करेंगे सेट करना। कुछ इस तरीके से यहाँ पर देखिए सिलाई लगाना स्टार्ट कर दी है। अच्छे तरीके से प्लेटेस को सेट करना है, उसके बाद ही यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो पहले प्रिंटेड फैब्रिक को सेट कर लेते हैं। दोनों ही पार्ट समान करते हुए इसे सिलाई लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ऊपर वाला पार्ट भी हमारा प्लेटेस के साथ सिलाई लग चुकी है। अब अच्छी तरीके से शेप देने के लिए दोबारा यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा ऊपर वाला पार्ट भी खूबसूरत से सिलाई लग चुकी है। अब जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको हम कटिंग कर लेते हैं। कटिंग करने के बाद अगर आपका ज़्यादा प्लेटेस पसंद है तो आप इस स्लीव्स को ज़रूर ट्राई कीजिए। अब नीचे के बॉर्डर बनाना है। बॉर्डर के लंबाई है पंद्रह इंच और इसको चौड़ाई है फाइव पॉइंट फाइव इंच। कुछ इस तरीके से हमने जो नेट फैब्रिक है, लाइनिंग फैब्रिक, उसको ऊपर के साइड पे रखेंगे और यहाँ पर थोड़ी सी मार्जिन लगभग हाफ इंच मार्जिन छोड़ते हुए इसको सीधा सिलाई लगा लेते हैं। तो हमें दोनों साइड ही हाफ इंच मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई लगाना है। अब कुछ इस तरीके से इसको अच्छी तरीके से पलट लेंगे। पलटने के बाद तो सेट करने के लिए आप आयरन के सहायता से भी सेप, सेट कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर देखिए चारों साइड सिलाई लगा देंगे।
तो फ्रेंड्स, अभी तक भी चैनल के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से प्रेस कर देना, जब भी हम नए नए वीडियोस को अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आपको। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसे हम कट कर लेते हैं। यहाँ पर हमारा बॉर्डर भी रेडी हो चुकी है। अब बॉर्डर में कुछ इस तरीके से हमने लेस यूज़ करेंगे क्योंकि बॉर्डर बहुत सिंपल सी लग रही है। अगर आपका पास कुछ इस तरीके से लेस नहीं है, आपके पास जो भी लेस है आप दोनों ही साइड में यूज़ कर सकते हैं। ये बॉर्डर यूज़ करने से अब जब भी लेस या फिर इस तरीके से बॉर्डर यूज़ करते हैं तो आप उसमें एक लेस ज़रूर लगाइएगा, तब जाके आपका जो बॉर्डर का एक लुक होता है वो उभर के आती है, देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। तो देखिए एक साइड हमने बॉर्डर को लगा दी है, अब दूसरे साइड का बॉर्डर की भी लगाना है। कुछ इस तरीके से हमारा दूसरे साइड का बॉर्डर भी यहाँ पर लेस लग चुकी है। अब इसको डबल फोल्ड करेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद इसको मेजरमेंट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा फैब्रिक है, हमने कही थी ना जे यहाँ पर ज़्यादा फैब्रिक नीचे की ओर छोड़ देते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमने बॉर्डर को ऊपर के साइड पे रखेंगे और यहाँ पर अंदर के साइड थोड़ी सी ज़्यादा फैब्रिक लेंगे और यहाँ पर जो मिडिल साइड है यहाँ पर थोड़ी सी कम फैब्रिक लेंगे। तो जो साइड में फूली हुई रहती है वो थोड़ा सा कम हो जाती है। तो कुछ इस तरीके से हमने सीधा यहाँ पर बॉर्डर को अटैच कर दी है। अब कुछ इस तरीके से हमारा स्लीव्स बन चुकी है। अब इसमें डिज़ाइन करेंगे। डिज़ाइन करने के लिए कुछ इस तरीके से हमने कतरन कपड़ा ले ली है, जो कि कुछ ही कपड़ा होता है उसको हम ले ली है और इसको हम एक छोटा सा राउंड शेप देते हुए बॉल बना लेते हैं धागा के मदद से। तो इसके बाद यहाँ पर देखिए हमरा ग्रीन कलर के कपड़ा में इसके लपेटते हुए एक थोड़ी सी बड़ा वाली पोटली बना लेंगे। पोटली बनाने के बाद धागा लपेटते हुए इसको अच्छी तरीके से टाइट देना है, नहीं तो इसको जब भी आप बाद में इस डिज़ाइन को क्रिएट करने के बाद होगा तो वो थोड़ी सी खिसकने के डर रहती है, तो आप इसे अच्छे तरीके से धागा से लपेटते हुए इसको बांध ले। उसके बाद यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से सुई धागा के मदद से फिर इसको सेट करना है। और यहाँ पर हमने कुछ इस तरीके से लटकन बनाना वाला टोपी ले ली है। अब यहाँ पर बड़ा वाला तीन मोती लेंगे, उसके बाद छोटा वाला मोती लेना है। कुछ इस तरीके से इस लटकन को बनाना है। अब यहाँ पर एक सिलाई लगा देते हैं, जो कि जितना भी सारा मोती है वो अच्छी तरीके से लॉक हो जाए। अब इसको हम मिडिल में लगा देंगे। कुछ इस तरीके से अच्छी तरीके से लॉक करते हुए इसको यहाँ पर लगा देती है। यहाँ से धागा को कट कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर और एक पोटली को यहाँ पर लगा देंगे। तो हमने थ्री पोटली यहाँ पर लगा दी है, थ्री पोटली लटकन। अब यहाँ पर ऊपर के साइड थोड़ी सी फाका लग रही है तो इसके थ्री इंच चौड़ाई में एक पट्टी लेना है और इसको मिडिल से सिलाई लगा देना है। कुछ इस तरीके से थोड़ी सी सिलाई मार्जिन छोड़ते हुए इसको सिलाई लगा देते हैं और यहाँ से इसको सिलाई कर लेंगे। अब सिलाई करने के बाद कुछ इस तरीके से इसको बाहर की तरफ़ निकाल देते हैं। बाहर की तरफ़ निकालने के बाद आयरन के सहायता से देखिए कुछ इस तरीके से इसको सेट करना है। अब कॉर्नर से इसको फोल्ड करते जाएँगे दोनों हाथों के मदद से और फिर से ट्विस्ट कर देंगे। फिर से देखिए यहाँ पर फोल्ड करना है, फिर से यहाँ पर ट्विस्ट कर देना है। कुछ इस तरीके से राउंड शेप देते हुए इस खूबसूरत गुलाब फूलों के बना लेना है। तो देखिए आप अगर थोड़ी सी यहाँ पर कोशिश करते हैं तो आप भी खूबसूरत तरीके से इस रोज़ फ्लावर को बना सकते हैं। तो देखिए बहुत ही सिंपल है इसको बनाना, बहुत ही इजी है। तो यहाँ पर हमारा जो रोज़ फ्लावर है वो बन चुकी है। अब सुई धागे की हेल्प से इसको सिलाई लगा लेती है। सिलाई लगाने के बाद चारों साइड यहाँ पर इसको ऊपर के साइड में भी सिलाई लगाते हुए लॉक कर देंगे। अब इसको मिडिल में नीचे के जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था हमने उसको कटिंग कर दी है और मिडिल में कुछ इस तरीके से यहाँ पर एक मोती अटैच कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा जो स्लीव्स है ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। कुछ इस तरीके से बहुत ही सिंपल फैब्रिक के साथ आप इतना खूबसूरत डिज़ाइन बना सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो के एक लाइक ज़रूर कर देना। चैनल के अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के सब्सक्राइब कर देना। जो कि बेल नोटिफिकेशन है उसे ज़रूर से प्रेस करना, जब भी हम नए नए वीडियोस को अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आपको। तो देखिए यहाँ पर अगर थोड़ी सी भी फूली हुई रहती है तो उसका भी सॉल्यूशन है। यहाँ पर जो भी जितना भी आपका फूली हुई होता है आप देख सकते हैं। कुछ इस तरीके से इसको अंदर के साइड फोल्ड कर देंगे और इसको अच्छी तरीके से प्रेस करते हुए यहाँ पर इसको सिलाई लगा लेंगे। तो फाइनली हमारा स्लीव्स रेडी हो चुकी है गए। Thanks for watching my.